नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है Career Bit की इस फैमिली में। UPTET 2019 का CERTIFICATE कब से वितरित होगा और कहां से मिलेगा, इसके संदर्भ में आप लोग के लगातार कमेंट्स के माध्यम से प्रश्न आ रहे थे। इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। यदि आप भी अपने UPTET 2019 के CERTIFICATE का वेट कर रहे हैं और जानना चाहते हैं कि ये CERTIFICATE आपको कहाँ से प्राप्त होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को याद दिला दूं कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आप उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में एक अभ्यर्थी हैं तो आपके लिए ये न्यूज़ है कि UPTET 2018 और उसके पहले के जो टेट के CERTIFICATE थे UPTET के, उनके वितरण का कार्य सभी डाइट्स के द्वारा प्रारंभ कर दिया गया है। स्क्रीन पर आप प्रयागराज डाइट के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि दिनांक 13 मई को जारी किया गया था देख पा रहे हैं। यहाँ पर किस रोल नंबर से किस रोल नंबर तक के अभ्यर्थियों को किस डेट पर CERTIFICATE प्रदान की जाएगी इसके बारे में आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो CERTIFICATE इशू हुआ है यह उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती को ध्यान में रखते हुए ही हुआ है और इनमें किन किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है इसके संदर्भ में भी आप स्क्रीन पर इंफॉर्मेशन देख पा रहे होंगे। तो ये सभी लेकर के आप अपने डाइट पर जाएंगे। और साथ ही अगर आप प्रयागराज के अलावा किसी दूसरे ज़िले से बिलोंग करते हैं तो आप भी अपने डाइट पर पता करिए। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में आपको UPTET के CERTIFICATE की आवश्यकता होगी अगर आप उसके बेस पर इसमें चयनित हुए हैं तो आप पता करके अपने डॉक्यूमेंट्स को प्राप्त कर सकते हैं। अब आते हैं UPTET 2019 के CERTIFICATE पर। तो आपको ये सभी CERTIFICATE आपके ज़िले के संबंधित डाइट से ही प्राप्त होगा। अब आपके प्रश्न ये हो सकते हैं कि आप किसी दूसरे ज़िले से बिलोंग करते हैं और आपने परीक्षा किसी और ज़िले में दी है तो किस डाइट से प्राप्त होगा। तो मैं आप लोग को बता दूं कि जिस भी ज़िले में आपका एग्जाम सेंटर था या फिर UPTET के लिए आवेदन करते समय जिस ज़िले को आपने सेलेक्ट किया था परीक्षा देने के लिए, उसी ज़िले के संबंधित डाइट से आपको UPTET का CERTIFICATE प्राप्त होगा। और बीच में एक ये भी न्यूज आई थी कि इस बार UPTET का CERTIFICATE ई CERTIFICATE के रूप में दिया जाएगा, जैसे कि सीटेट के रूप में दिया गया था। लेकिन दोस्तों ये मामले और इस तरीके की न्यूज़ UPTET 2018 से ही प्रकाश में आ रहे थे, लेकिन UPTET 2018 में भी आपको हार्ड कॉपी दी गई थी, सॉफ्ट कॉपी नहीं दी गई थी। तो अभी हो सकता है कि ये इस बार भी हार्ड कॉपी ही दिया जाए और अगर हार्ड कॉपी दिया जाता है तो आप, आप आपको अपने संबंधित ज़िले के डाइट से ही प्राप्त करना होगा। अब कब तक इशू हो सकता है तो मैं आप लोग को बता दूं कि जब ये मामले माननीय कोर्ट में थे UPTET 2019 का मामला, उस समय भी पीएनपी एक तरीके से वेट कर रहा था कि क्या कुछ फैसला दिया जाता है इन सभी केस में, क्योंकि एक बार रिजल्ट प्रिंट होने के बाद से अगर माननीय कोर्ट के द्वारा कोई नंबर में हेरफेर किया जाता है या फिर याचियों के जो विवादित प्रश्नों को जो चैलेंज किया गया था, अगर उसमें माननीय कोर्ट का फैसला कैंडिडेट के फेवर में आता है तो फिर से रिजल्ट में फेरबदल करना होगा। इसी वजह से पीएनपी भी वेट कर रहा था कि एक बार फैसला आ जाए उसके अनुसार ही रिजल्ट को प्रिंट किया जाए, और उसके बाद से ये मामला लंबित होता गया और माननीय कोर्ट से अभी भी मामला निस्तारित नहीं हो पाया है और उसके बाद से कोरोना की वजह से चीज़ें एक तरीके से विलंब होती गई। तो आप मान के चलें कि अभी UPTET 2019 का certificate प्रिंट नहीं हुआ होगा और अभी इसमें लंबा वक्त लग सकता है डाइट्स पर पहुंचने में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।